ये प्यारी बातें Indian actress Jacqueline Fernandez, conman Sukesh Chandrashekhar और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट के इन्वेस्टिगेटर्स के बीच की हैं। अभी तक अक्षय ने इस पर पिक्चर बनाने का फैसला तो नहीं किया है, लेकिन देशभक्त की तरफ से यह गारंटी है कि bollywood में जो हिट्स का अकाल पड़ा हुआ है वो खत्म हो जाएगा अगर ये रियल लाइफ स्टोरी पर पिक्चर बने।
आग लगा दी, आग लगा दी, आग लगा दी।
पिक्चर का नाम the Conman, starring Jacqueline Fernandez and Sukesh. इस पिक्चर में ड्रामा है, धोखा है, पैसा है, प्यार है, हीरो है जो बाद में जाकर विलन बन जाता है। तो भाई पॉपकॉर्न बना लो, पूरा डिटेल्ड रिव्यू मिलेगा आपको of the Conman right here on Deshbhakt. और वो भी पिक्चर की टिकट भी नहीं खरीदनी पड़ेगी, फ्री में है। पिक्चर शुरू होने से पहले मुकेश और फेफड़ों वाला एड भी नहीं चलाऊंगा। हाँ, लेकिन एक छोटा सा एड ये जरूर दूंगा। आप लोग पूछते रहते हो कि ये टी शर्ट्स कहां से लाते हो तुम देशभक्त, तो मैं ये बता दूं कि देशभक्त में इतने सालों से जो भी मैं टी शर्ट पहनता हूं, जब भी मैं जो टी शर्ट पहनता हूं, सब हमारा मर्च ही है। कड़क merch dot com slash the Deshbhakt पे जाके आप पूरी लाइन ऑफ हमारी मर्च टेस्ट और खरीद सकते हैं। एनीवेज, कमर्शियल मैसेज ओवर है, शुरुआत करते हैं पिक्चर की। पिक्चर की शुरुआत होती है प्रेजेंट डे पे, है जैसा होता है ना bollywood में, फिर फ्लैशबैक में जाएंगे, लेकिन पहले प्रेजेंट से शुरू करते हैं। पिक्चर की ओपनिंग होती है सनसनीखेज ब्रेकिंग न्यूज से। Popular and sizzling Bollywood actress Jacqueline Fernandez को इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट अब अक्यूज्ड करार दे देती है अपने नए चार्जशीट में। दो सौ करोड़ moneylaundering केस में जैकलीन का भी अब ऑफिशियली नाम आ जाता है और इस केस का जो मास्टरमाइंड होता है वो है कॉनमैन सुकेश चंद्रशेखर। jacquelinefernandes से इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट बार बार पूछताछ करती है। जैकलीन का साढ़े सात करोड़ की एसेट्स को prevention of money laundering act या पी एम एल ए जिसे कहा जाता है उसके तहत सील कर दिया जाता है और उस पर अब कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि इंफोर्समेंट डायरेक्टरेट का कहना है कि popular Bollywood actress Jacqueline Fernandez को मालूम था कि उसने इलीगल पैसे से गिफ्ट्स लिए थे, करोड़ों के गिफ्ट्स। लेकिन ऑडियंस के मन में ऑलरेडी एक सवाल आना शुरू हो चुका है कि एक खूबसूरत, एक successful actress one of the biggest financial scams में, फ्रॉड में कैसे फंस सकती है? Nation wants to know. अब चलते हैं रिवाइंड मोड में। एडिटर रिवाइंड इफेक्ट मारो। आजादी के कुछ साल बाद जब भाई मोहन सिंह ने रैनबैक्सी की ओनरशिप खरीदी तब वो एक छोटी सी कंपनी थी। इसे सींच कर कई सालों की मेहनत के बाद एक बहुत बड़ी कंपनी बनाई गई, जिसे पहले उनके बेटे परविंदर सिंह और बाद में जाकर उनके पोते शिवेंदर और मलविंदर ने संभाला। अब जैसा कि bollywood में अक्सर होता है, आप देखते हो कि बाप दादा की जो विरासत होती है, ये नालायक वारिस जो होते हैं वो खत्म कर डालते हैं। शिवेंदर और मलविंदर को जब ये कंपनी विरासत में मिली तब ये बिजनेस ऑलरेडी काफी फैला हुआ था। रैनबैक्सी के अलावा फोर्टिस और रेलिगेयर के भी प्रमोटर रहे। शिवेंदर सिंह ने रेलिगेयर की एक सब्सिडरी बनाई, रेलिगेयर फिनवेस्ट। इसके मदद से शुरू किया गया इंडिया का सबसे पॉपुलर फ्रॉड फर्जी लोन देने का और उससे मुनाफा कमाने का। इन फर्जी लोन्स में फाइनेंशियल डॉक्यूमेंटेशन पूरी नहीं होती है, एलिजिबिलिटी नहीं होती है लोन पाने का, लेकिन लोन फिर भी मिल जाता है जो कभी वापस नहीं आता है। और बुक्स में दिखाया जाता है कि देखिए हमें तो घाटा हो गया है, हम टैक्स कैसे भर सकते हैं, लेकिन उसके बदले में साइड में से खूब सारा पैसा कमाया जाता है as a kickback. In loan लेने वालों में से एक नाम राधा स्वामी सत्संग ब्यास के स्पिरिचुअल हेड गुरिंदर सिंह ढिल्लों का भी था, जिन्होंने जमीन खरीदने के लिए लोन लिया।
सब मोह माया है, सब मोह माया है।
शिवेंद्र सिंह जब इस फ्रॉड के मामले में अरेस्ट हुए और घर में उनकी पत्नी अदिति सिंह रो रही थी, तभी एंट्री होती है हमारे डैशिंग नकली रॉबिन हुड का। <laughs> नकली इसलिए क्योंकि अमीरों से पैसे चुराए तो जरूर जाते थे, लेकिन वो गरीबों तक कभी नहीं पहुंचते थे, खुद ही रख लिया जाता था या फिर अपने गर्लफ्रेंड्स पर बांटा जाता था।
इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास।
अरे तेजस्वी नहीं, तेजस्वी प्रो मैक्स। सुकेश चंद्रशेखर ने अपने आप को अमित शाह का करीबी बताते हुए कहा कि मैडम आपके पति को मैं बेल दिलवा सकता हूं। अब अदिति मैडम के पास पैसे तो बहुत थे और हालत उनकी थोड़ी टाइट थी, खस्ता थी, इमोशनल हालत में थी। वो सुकेश की बातों में आ जाती है। देख लीजिए, स्पेशल छब्बीस का पार्ट टू चल रहा है, वहां नकली सी बी आई, यहां नकली होम मिनिस्ट्री। वाह! फिर क्या था, सुकेश ने वॉइस मॉड्यूलेशन और कई मोबाइल फोन एप्लीकेशंस के मदद से गवर्नमेंट ऑफिसर का नंबर को रेप्लिकेट किया, अदिति सिंह को कॉल किया, कभी union home secretary Ajay Bhalla बनकर, कभी junior law ministry officer Abhinav बनकर और कभी लॉ सेक्रेटरी अनूप कुमार बनके। और इस तरीके से धीरे धीरे दो सौ करोड़ रुपए ले लिए गए एडजस्टमेंट कराने के लिए, बेल कराने के नाम पे। नौ महीने तक चले इस कॉन्वर्सेशन में जब अदिति ने पर्सनली फिर मिलना चाहा सुकेश से, तो सुकेश ने कहा नहीं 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 भाई, बाहर कोविड चल रहा है, कितना रिस्पॉन्सिबल सिटीजन है देखिए, नो फिजिकल कॉन्टैक्ट। जब अदिति ने सुकेश के बारे में लॉ अथॉरिटीज को रिपोर्ट किया तो यह भी बताया कि कैसे सुकेश ने उन्हें बार बार कॉल करके हैरास किया। जब उनसे बात नहीं हो पाती थी तो उनको मदर और सिस्टर को वो कॉल करता था, परेशान करता था। अदिति सिंह ने यह भी कहा कि बार बार उन्होंने सुसाइड करने की भी सोची। सुकेश के लिए यह पहला मौका नहीं था ऐसा फ्रॉड करने के लिए। बेंगलुरु में सुकेश ने पहली बार सत्रह साल की उम्र में एक बिजनेसमैन को एक पॉइंट एक पाँच करोड़ का चूना लगाया। भाई साहब, आज उन पर करीब तीस क्रिमिनल केसेस चल रहे हैं। दो हज़ार पंद्रह में उन्होंने लीना पॉल से शादी की, जो कि मलयालम मूवीज में काम करती थी। लेकिन स्टोरी में असली ग्लैमर तो आता है जनवरी दो हज़ार इक्कीस में। कुछ ही समय पहले अपनी मूवी मिसेस सीरियल किलर में jacquelinefernandes ने अपनी जबरदस्त एक्टिंग स्किल्स दिखाई।
ये कहानी अब खत्म होने वाली है।
अब देखिए जनता इस स्किल से इंप्रेस हुई ना हुई, सुकेश भाई साहब तो भाई लट्टू हो गए। jacquelinefernandes को फिर फोन आने लगा सुकेश चंद्रशेखर का। शुरू में उन्होंने कॉल्स को रिस्पॉन्ड नहीं किया, लेकिन जब सुकेश ने अपने आप को इंट्रोड्यूस किया और बोला कि वो सन टीवी और मलाबार ज्वेलर्स का ओनर है और होम मिनिस्टर अमित शाह का करीबी है, तब जैकलीन ने उससे बात करना शुरू कर दिया, उसे घास देना शुरू कर दिया। आ, ये चाचा विधायक है बोलने से क्या लड़कियां सच्ची में पड़ जाती हैं? कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा कि ये, ये फॉर्मूला चलता है कि नहीं चलता है। मुझे लगता है लड़कियों को भाग जाना चाहिए ऐसे लाइन से। वैसे ये है सन टीवी के ओनर, असली मालिक। सवाल यह है कि जैकलीन फिर किस बात से इंप्रेस हो गई भाई सुकेश के, हैं? उसके डैशिंग लुक से, उसकी पर्सनैलिटी से, या फिर इस बात से कि वो होम मिनिस्टर के करीब हैं? वैसे भी, भी दबदबा तो है हमारे होम मिनिस्टर का, है, उनके नाम से बहुत सारे दरवाजे खुल जाते हैं। तब से इनकी प्रेम कहानी शुरू हो जाती है। और देखिए प्यार में छोटी मोटी गिफ्ट्स की क्या बात है, छोटी मोटी गिफ्ट तो होती रहती है। लव is love है, लव कांट बी क्वांटिफाइड। लेकिन अगर छोटी मोटी गिफ्ट्स आ जाए तो क्या प्रॉब्लम है, है? तो ऐसे छोटी मोटी गिफ्ट्स, मैरियट होटल में मिलना, और इनको मिलाने में पिंकी ईरानी का भी हाथ बताया जाता है, जो उनके बीच में कॉमन लिंक थी। jacquelinefernandes को क्या कभी भी ऐसा शक हुआ कि वो एक कॉनमैन के साथ कंफर्टेबल हो रही हैं?
सोचती हूँ कि क्या तुम सच में वो हो जो लोग कहते हैं, या लोग जो कहते हैं तुम वो बनने की कोशिश कर रहे हो।
अगर कोई कुछ बनने की कोशिश कर रहा था तो जैकलीन को तो समझ में नहीं आया, अगर कोई एक्टिंग करने की कोशिश कर रहा था तो जैकलीन को समझ में नहीं आया। कट टू the present, जब पकड़ी गई तो जैकलीन ने शुरू शुरू में इन बातों से ईडी को साफ मना कर दिया, लेकिन जब सोशल मीडिया पर उनके रिलेशनशिप और उनके फोटोज वायरल हुआ तो मामला बिगड़ा। अपनी बेहतरीन एक्टिंग स्किल्स के लिए मशहूर जैकलीन ने फिर ईडी को समझाने की कोशिश की कि उन्हें पता नहीं था कि सुकेश एक कॉनमैन है। वैसे एक बार यह बात भी सामने आई कि उन्होंने पढ़ा था कि चंद्रशेखर को जेल हुई है, लेकिन चंद्रशेखर ने उन्हें बता दिया, समझा दिया कि मुझे फंसाया गया था, I was implicated in a false case. हाय, कितनी भोली है जैकलीन, या फिर कितनी ग्रीडी है। अप्रैल ट्वेंटी ट्वेंटी टू में जब जैकलीन ने अपना मुंह खोला तो पता चला कि उन्हें सुकेश से करीबन पांच से छह करोड़ के गिफ्ट्स और about one point seven lakh U S dollars दिया गया था। एक वेब सीरीज के स्क्रिप्ट राइटर को पंद्रह लाख रुपए कैश भी दिए गए थे काम करने के लिए। ईडी ने अपने सात हजार पन्ने के चार्जशीट में prevention of money laundering act के तहत जैकलीन के करीब सात करोड़ के एसेट्स ऑलरेडी अटैच कर चुकी है। ईडी को यह भी पता चला है कि सुकेश उनके लिए प्राइवेट जेट और हेलीकॉप्टर राइड्स भी बुक किया करता था। हाय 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 हाय, जिस देश में बॉयफ्रेंड अपने गर्लफ्रेंड के लिए ओला कैब राइड बुक करने में आनाकानी करे, वहां देखिए हेलीकॉप्टर राइड बुक हो रहा है। अब आदमी पिघल ही जाएगा है? अब देखिए ये सब बड़ी बातें आप और हमारे लिए हो सकती है, सुकेश के लिए बहुत छोटी मोटी बात थी, क्योंकि तिहाड़ जेल में, जी हां, प्रसिद्ध तिहाड़ जेल में दो हज़ार सत्रह से उन्होंने अपना घर बना के रखा था। फूड, अल्कोहल कहां से आता था? होटल ताज से तिहाड़ में आ रहा है। और बोला जा रहा है ट्वेंटी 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 वन में तीस करोड़ का बिल सिर्फ खाना और पीना में लगाया है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की इन्वेस्टिगेशन यह बताती है कि दो हज़ार सत्रह से चंद्रशेखर का एक्सेस टू टेलीफोन था जेल के अंदर, और टॉप टू बॉटम सबको पैसा खिलाया जाता था और सारी फैसिलिटीज उसको मिलती थी, अपना फोन, अपना ऑफिस वेल फर्निश्ड, और वहां विमेन विजिटर्स भी अलाउड थी, कभी भी आ सकती थी, जा सकती थी, और ऑफिशियल्स पुलिस के सलाम ठोकते थे इन विमेन को जब वो तिहाड़ जेल में आती थी। चंद्रशेखर जेल में बैठकर कार ब्रोकर्स को कांटेक्ट करता था, गाड़ियां चुनता था और गाड़ियां फिर आती भी थी और उनका पेमेंट भी हो जाता था। जैकलीन इस सब मामले में फंस तो गई, लेकिन निकलने की कोशिश कर रही है। इस साल जब जैकलीन अबू धाबी गई आईफा अवार्ड के लिए तो उन्हें पचास लाख का बॉन्ड भी भरना पड़ा। अब आप बोलेंगे इतने बड़े फ्रॉड में पचास लाख तो मजाक है, लेकिन इस केस में बहुत ऐसी चीजें हैं जो मजाक ही बनकर रह गई हैं कि लॉ एंड ऑर्डर और जेल का और कैसे लोगों का मजाक बनाया जाता है। वैसे जैकलीन के लॉयर का कहना है कि उनके क्लाइंट को पूरी तरीके से फंसाया गया है और जैकलीन ने अपने इंस्टाग्राम में अपने फॉलोअर्स को भी साफ साफ बोल दिया है कि वो इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाली हैं। अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में उन्होंने लिखा, dear me, I deserve all the good things, I am powerful, I accept myself, I will be okay, I am strong, I will achieve my goals and dreams, I can do it. इस पोस्ट के माध्यम से वो समझाना तो चाह रही हैं कि वो स्ट्रांग है और वो उम्मीद नहीं छोड़ रही है। आशा करते हैं कि वो ई डी ऑफिसर्स को भी समझा पाए कि वो कितनी स्ट्रांग है। लेकिन एंड में जैकलीन तो एक मोहरा है, जैकलीन तो एक विक्टिम भी हो सकती है, लेकिन देखिए जहां कहा जाता है कि भाई हम करप्शन से कैसे डील करेंगे, एक कॉनमैन एक इंडस्ट्रियलिस्ट की पत्नी को दो सौ करोड़ का चूना लगा सकता है, एक कॉनमैन जो तिहाड़ जेल को अपना प्लेग्राउंड और अपना हैरम बना सकता है, एक कॉनमैन जो bollywood की टॉप एक्ट्रेसेस को वो कर सकता है। और सोचिए उसके कनेक्ट्स कितने होंगे, सोचिए वो सिस्टम में कितना वेल इनग्रेन्ड होगा, सोचिए उसके पास इंफॉर्मेशन कैसी कैसी होगी जो ये सब वो कर पा रहा है। क्या सिर्फ पैसे के दम पे कर पा रहा है या उसके पास कुछ और पत्ते भी हैं? और अगर पनिशमेंट हो भी जाती है तो जेल में देख लिए क्या हुआ। और हो सकता है आजकल तो रिमिशन का जमाना है, इनको भी जल्दी रिहाई मिल जाएगी। लेकिन हां, बचपन में हमारे पेरेंट्स कहा करते थे ना कि बेटा वो टॉफी मत लेना अनजान लोगों से, तो जैकलीन ना कहीं ना कहीं एक सीख हमें यह भी देती है कि चाहे हीरे हो या मोती हो, रैंडमली कोई आदमी आके देने लगे तो उसको सब लपक के ले मत लेना। बट एनीवेज, बात तो है कि भैया देखिए हिट्स का ड्राउट है अभी bollywood में, इसका बढ़िया पिक्चर बन सकता है, थोड़े और डिटेल्स लगा के, थोड़ा और मसाला लगा के, दो चार गाड़ियां वाड़ियां हवा में उड़ा के ब्लॉकबस्टर पिक्चर बनेगी, आग लगा देगी ये पिक्चर, गारंटी हमारी।
नेता टाइप आधा काम मत करो, सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।